जय हिंद friends, welcome to my OPC YouTube channel study material a to Z. दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे आपके एएससी सेंटर बेंगलुरु के जो रिजल्ट के बारे में। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं एक लेटर जारी किया गया है जो आपका एएससी सेंटर साउथ, दोस्तों आप देख सकते हैं एएससी सेंटर बेंगलोर के द्वारा ये नोटिस आपका पब्लिश किया गया है। तो अगर आप टेलीग्राम चैनल पे नहीं जुड़े हों तो जुड़ जाना भाई, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है या सर्च कर लेना study material A to Z. ये 12 अगस्त को लेटर जारी किया गया है और ये आपका संबंधित है आपकी mts चौकीदार को लेकर। mts चौकीदार को लेकर ये लेटर आपका जारी किया गया है दोस्त। और ये लेटर हमने आपकी जो पेड वाला ग्रुप था तो जैसे ही लेटर जो आपका जारी किया गया तो उस पेड वाले ग्रुप में आपको जो है लेटर प्रोवाइड करवा दिया गया। अब देखिए काफ़ी बच्चे जो हैं पेड वाले ग्रुप को अभी भी ज्वाइन कर रहे हैं, तो अगर आप ज्वाइन करना है तो आपको व्हाट्सएप पर भाई पूरी डिटेल शेयर कर दी जाएगी। आप हमें बता देना कि आपको पेड वाले ग्रुप में ऐड करना है या नहीं करना है, क्योंकि वो सारी चीज़ें उसमें दी गई है, आपको बस टेंशन लेने की आवश्यकता है नहीं। अभी जो बच्चे जुड़े हुए हैं उनको बड़ी तरीके से जो है सेटिस्फाइड मिल रहा है। उनको लगा था कि जब वह मात्र बीस रुपये उनके लगे थे और उन्हें इतना ज़्यादा मिल रहा है कि बीस से भाई कितना ही ज़्यादा चीज़ें अपडेट मिल रही है। तो अगर आप भी यहाँ पे जुड़ना चाहते हैं तो अभी हमने जो है पैसे को डबल कर दिया था, लेकिन काफ़ी बच्चों की डिमांड आई कि सर हमें जो है फिर से अगेन जुड़ना है, तो मैंने यहाँ पे आपका जो है चार्ज बिल्कुल तीस रुपये चार्ज रखा है। अगर आप चार सौ अट्ठावन वाले में जुड़ना चाहते हैं तो उसका भी सेम रखा है और ये आपके लिए मात्र पच्चीस अगस्त तक ही भाई मौका है। उसके बाद हम पूरा जो है देखेंगे कि अगर डबल करना है या फिर ग्रुप को क्लोज करना है, वो सारी चीज़ें उन पे डिपेंड रहेगी। तो मैं यहाँ पे अभी एक लेटर लेकर आया हूँ दोस्त, मैं आपको दोनों WhatsApp Group एक बार दिखा देता हूँ कैसा है क्या है। जैसे कि दोस्त आपका ये जो आप देखिए ग्रुप देख रहे हैं, ये अस्सी सेंटर दो सौ छत्तीस पोस्ट पेड ग्रुप, जिसमें ऑल क्वेश्चंस का रिप्लाई कौन देगा, यहाँ पे मैं जो है आपको ऑल क्वेश्चन का रिप्लाई देने वाला हूँ। जैसे यहाँ पे आप देखिएगा name Amit, hello sir ASC, ये और ये इन्होंने का क्वेश्चंस है। बस इस ग्रुप में आपको क्या है देखिए चैट का पूरा ऑप्शन मिलेगा, यानी आप डिस्कस कर सकते हैं खुद से भी, लेकिन मोस्टली चांस ये रहता है क्योंकि ये ग्रुप आपके लिए बनाया है और आपको क्वेश्चन मेरे द्वारा पूछना है और मैं इसका रिप्लाई करूं तो आपको केवल क्वेश्चन करके इस तरह से बस जो आपको फॉर्मेट अपना नाम बताना है, अपना जो है पूरा यहाँ पे क्वेश्चंस डालना है, जैसे इस भाई ने डाला है ऐसे ही बच्चे जो है क्वेश्चंस पूछते हैं। जैसे इन्होंने पूछा है तो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, इस प्रकार से इनको जो है रिप्लाई पर्सनली दिया जाता है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं रिकॉर्डिंग के थ्रू अपडेट किया गया है इनको, काफ़ी सारे देखेगा। थैंक यू सो मच, यानी बच्चे आपके सेटिस्फाइड हैं भाई। उसके बाद हम नेक्स्ट की बात करते हैं।
देखिए भाई, यहाँ एक चीज़ है ना, पेड में सबसे अच्छी चीज़ ये है कि आपको कोई डिस्टर्ब नहीं करता, कोई परेशान नहीं करता, उनको जो है सारी चीज़ें रूल रेगुलेशन फॉलो करने पड़ते हैं। हवा हवाई में बातें नहीं होती, कोई ऐसे ही जो आपको फेक चीज़ें नहीं बता सकता। तो मतलब सारी चीज़ें हैं जो आपको मात्र जो कि जो मैं आपको शुल्क लेता हूँ उसके बारे में भी मैं पूरी डिटेल आपको शेयर कर दूँगा कि भाई क्यों लेता हूँ। तो ये देखिए दोस्त, अभी आप देख रहे हैं चार सौ अट्ठावन पोस्ट मैंने अपडेट भी कर दिया था कि भाई आप जो है चौंकाने रहिए। और ये देखिए इनको लेटर पहले ही शेयर कर दिया गया है हमारे द्वारा। तो ये पेड ग्रुप आप देख सकते हैं दोस्त, ये फ्राइडे को ही इनको लेटर शेयर कर दिया गया था। तो यही चीज़ें हैं बस पेड ग्रुप की। बट अभी मैं बात करता हूँ इसके बारे में कि क्या-क्या चीज़ें आपकी हो रही हैं, क्या-क्या चीज़ें जो आपको देखने को मिलेंगी वो मैं आपको बता देता हूँ। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं selection group C MTS chowkidar आप देखेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक जो है लिस्ट जारी की गई है और ये आपकी mts chowkidar की लिस्ट है। अभी मैं बात करूँगा कि आपके लेबर वाले बच्चे हैं या फिर जो ड्राइवर के बच्चे हैं या फिर दोस्त ये जो आपके 236 वाले बच्चे हैं या चार सौ अट्ठावन वाले बच्चे हैं, उनका क्या प्रोसेस है, क्या जो है सिस्टम है, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा भाई, हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूल जाना, क्योंकि कोई भी नोटिफिकेशन होगा वो आपको चैनल पर ही मिलने वाला है। आप सोचते हो कि चैनल के अलावा कहीं और मिल जाएगा तो ये आपके लिए गलत होगा। यहाँ पे देखिएगा अपॉइंटमेंट जो है आपको दिया गया है, यानी ज्वाइनिंग लेटर के रिगार्डिंग यहाँ पे जानकारी दी गई है, बिल्कुल खुल के कहा गया है। S C centre two A T C, इसमें यहाँ पे दो कैंडिडेट का जो है नाम देख सकते हैं, दो सिलेक्शन हुआ है mts chowkidar, यानी आपका जो रिजल्ट है वो mts chowkidar का अब जो है जारी होना स्टार्ट हो चुका है। तो ये एक बड़ी अपडेट है दोस्त कि आपका रिजल्ट जो है अभी आना स्टार्ट हो चुका है। और ये आपके देखिएगा दोस्त, यहाँ पे एक जो है दिनेश कुमार नाम का कैंडिडेट है, अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो दोस्त आपको पता होगा। उसके बाद यहाँ पे एक आपका सज्जन कुमार शर्मा, इनका भी यहाँ पे इनके पिता का नाम है। उसके बाद यहाँ पे राम सिंह, राम सिंह की ढानी, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। तो आप इस प्रकार से यहाँ पे क्या चीज़ें समझे हैं वो चीज़ मैं अभी बताने वाला हूँ। ये तो केवल प्रूफ है, क्योंकि बच्चों को प्रूफ देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। मैंने एक वीडियो दी थी दोस्त जिसमें बताया था कि एक mts chowkidar का बच्चा है जिसको कॉल आया है और कॉल के थ्रू उनको बताया गया है कि भाई आपका जो है ज्वाइनिंग होने वाला है। तो उसी का यहाँ पे आपको जो है ये उन्हीं बच्चे के जो है साथ शेयर किया गया है उनके द्वारा, एएससी के द्वारा। और यही चीज़ें मैंने कहा था कि आप पर्सनली अगर मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो जो है चीज़ें होती रहेंगी, आपको पता चलती रहेंगी।
लेकिन वही बात है कि आपको दोस्त ये हमारे व्हाट्सअप नंबर रहते हैं, कोई भी अपडेट मिलती है तो हमें जो है बच्चे यहाँ पे शेयर कर देते हैं। तो इसी चीज़ का आपको फ़ायदा होता है कि हम सारी चीज़ें आपको साथ प्रोवाइड करवाते रहते हैं। कई बार वीडियो नहीं बनती हैं तो ये ग्रुप आपके लिए बना दिया है, तो ग्रुप में आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा, क्योंकि हर बार वीडियो बनाना भी अच्छा नहीं लगता। जब तक कोई प्रूफ नहीं होगा तब तक मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ, ये चीज़ तो आपको पता ही होगा। तो अभी जो ये जो आपका जो पोस्ट है दोस्त, ये चार सौ अट्ठावन पोस्ट जो थी उसका रिज़ल्ट है। चार सौ अट्ठावन पोस्ट की जो रिज़ल्ट है वो आपका यहाँ पे जारी हुआ है। और आपको पता होगा भर्ती को दोस्त सात आठ नौ महीने की जो है आपका समय होने जा रहा है और अभी भी रिज़ल्ट आपका आ रहा है। और आपने तो देखा होगा दोस्त जो वेटिंग लिस्ट जारी की गई थी जो उसका लेबर वाला का जो कि 400 पोस्ट थी, जो कि लगभग दो साल से ऊपर होने को लगा हुआ है, तभी भी बच्चों के ज्वाइनिंग लेटर आ रहे हैं। तो asc बहुत लंबा प्रोसेस लेती है। अब देखिए दोस्त, जो आप ये हम बात करते हैं asc की, तो asc आपका काफ़ी ज़्यादा समय ले रही है, एक से दो साल का समय ले रही है। कुछ बच्चे तो भूल भी गए होंगे कि मेरा रिज़ल्ट नहीं हुआ है, लेकिन आपके ज्वाइनिंग लेटर भाई आ रहे हैं और इस प्रकार से asc जो है भेज रही है। तो एक चीज़ यही है कि आपका जब चाहे वो 236 वाले बच्चे हों, चाहे वो लेबर का रिज़ल्ट हो, चाहे वो ड्राइवर का रिज़ल्ट हो, या बच्चे चार सौ अट्ठावन के हों, सभी का रिज़ल्ट देखिए दोस्त आपको पर्सनली ही बताया जाएगा आपका रिज़ल्ट आ रहा है, पर्सनली आपको कॉल किया जाएगा। asc क्या करेगी, पर्सनली कॉल करेगी कि आपका सिलेक्शन हो गया है और आप आ जाइए अपने डॉक्यूमेंट लेकर, अपनी ज्वाइनिंग लेटर लेकर, आपका ज्वाइनिंग लेटर आपको जो है हम भेज देंगे अपना एड्रेस पते पर। तो आप जो है पूरे डॉक्यूमेंट को रेडी कर लीजिए, डॉक्यूमेंट का सारे फॉर्मेट आपको भेज दीजिए देती है, व्हाट्सअप से होता है तो सारी चीज़ें। तो आपको डॉक्यूमेंट प्रोसेस, उसके साथ आपका ज्वाइनिंग लेटर का जो है थोड़ा सा ज्वाइनिंग लेटर का व्यू नहीं दिखाया जाता है, लेकिन आपके जितने भी डॉक्यूमेंट रेडी करने होते हैं या फिर आपके जितने भी आपको फॉर्म वगैरह जो है यहाँ पे सबमिट करने हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे। अब ये होता है दोस्त। और उसके बाद का जो प्रोसेस है वो ये है कि आपकी ज्वाइनिंग यहाँ पे, जो आपकी यहाँ पे ज्वाइनिंग है उसके दौरान आपको जो है अगर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसको ज्वाइन कर सकते हैं। अगर थोड़ा बहुत कुछ एक्सटेंड चाहते हैं कि आप मुझे जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम ज्वाइन नहीं करना है, मुझे कुछ समय दीजिए सर, तो वो भी आपको समय भी वहाँ पे मिल जाता है। तो ये सारी प्रोसेस है दोस्त। अभी अभी बात करें 236 वाले पोस्ट की, तो भाई काफ़ी समय आपको लगने वाला है कि आपका रिज़ल्ट। तो ये चीज़ें मैं आपको बता भी रहा हूँ कि रिज़ल्ट कब आएगा, ये सारी चीज़ें दोस्त आपको पेड़ वाले ग्रुप में कुछ बच्चे पूछ भी रहे हैं, लेकिन अभी मैं यहाँ पे बताऊँ कि काफ़ी समय आपको लगने वाला है। आप मान के चलिए दोस्त कि आपका जो 236 का रिज़ल्ट है वो एक दो मंथ से तीन मंथ भी लग सकते हैं।
वो भी अभी तो केवल स्टार्टिंग होगा, यानी दोस्त केवल स्टार्टिंग होगा। एक एक बच्चों को बुलाने में भाई एक दो साल लग जाते हैं एससी को, तो ऐसा ही प्रोसेस रहने वाला है। चाहे वो चार सौ अट्ठावन का भी देख लो, अभी जो है रिज़ल्ट आए हैं, तो अभी देखो जिनके बचे हुए रिज़ल्ट हैं वो आपके जारी हो रहे हैं। अभी थोड़े दिन के बाद ड्राइवर के भी कुछ रिज़ल्ट बाकी होंगे तो वो भी जारी होना स्टार्ट हो जाएंगे। अब ये एससी पे डिपेंड करता है कि किन लोगों को बुलाएगी, कैसे बुलाएगी, आपके कितने नंबर हैं, उन नंबरों के आधार पर ही आपको जो है बुलाया जाता है। तो ये सारी प्रोसेस हैं दोस्त जो आपकी एससी के रिगार्डिंग हैं। काफ़ी बच्चे जो हैं परेशान रहते हैं एससी को लेकर, इसीलिए मैंने जो है आपके लिए ग्रुप बनाए हैं। आप कोशिश करें कि ग्रुप को ज्वाइन कर लें और एक बार भाई चार्ज लगेगा तो उतना जो है भाई हम आपको देंगे, ये मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। जितना आपको चार्ज अगर आप दे रहे हैं तो उतने हम क्वेश्चंस का रिप्लाई करेंगे, आपकी हर प्रोसेस को मैनेजमेंट किया जाएगा। मैनेजमेंट भी बहुत बड़ी चीज़ है दोस्त, और वही चार्ज हम ले रहे हैं। मैं केवल तो आपको फ्री में दे रहा हूँ, जो भी चीज़ें हैं आपके क्वेश्चंस का रिप्लाई है वो फ्री में दे रहे हैं, लेकिन मैनेजमेंट का तो भाई चार्ज लगेगा ना, तो वो चीज़ें आपको देनी पड़ेगी। किसी प्रकार का टैक्स वगैरह कुछ भी आपसे नहीं लिया जा रहा है। तो आपको इसी प्रकार अपडेट हम करते रहेंगे मेरे भाई। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।